कैंसर के मरीजों को अब कीमोथेरेपी के लिए रांची और जमशेदपुर के अलावे दूसरे शहरों का रुख नहीं करना पड़ेगा। इसी के मद्देनजर आज कोडरमा में कीमोथेरेपी ब्लॉक का उद्घाटन किया गया। होली फैमिली अस्पताल में केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी और विधायक डॉक्टर नीरा यादव ने झांझरी कीमोथेरेपी ब्लॉक का विधिवत उद्घाटन किया। आपको बता दें कि इस अस्पताल का संचालन मुंबई के टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल और कोडरमा के कैंसर सर्वाइवल मरीजों के द्वारा बनाए गए एक ट्रस्ट के द्वारा किया जाएगा। टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल मुंबई के कीमोथेरेपी के head of department doctor Prabhas के निर्देशन में कोडरमा में स्थापित कीमोथेरेपी ब्लॉक की मॉनिटरिंग भी की जाती रहेगी। कोडरमा में कैंसर मरीजों और कैंसर पीड़ितों के द्वारा आवर हैप्पी फैमिली ट्रस्ट का गठन किया गया है और इसमें समाज के हर वर्ग के लोग शामिल हैं। और इसी ट्रस्ट के पहल पर होली फैमिली हॉस्पिटल परिसर में झांझरी कीमोथेरेपी ब्लॉक खोला गया है। इस मौके पर कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने कहा कि जिले में ही कीमोथेरेपी सेंटर खुल जाने से कोडरमा समेत आसपास के जिलों के कैंसर मरीजों को काफी लाभ पहुंचेगा और समय के बचत के साथ-साथ उन्हें आर्थिक बचत भी होगी। उन्होंने कहा कि कीमोथेरेपी कैंसर के इलाज का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है। मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने कहा कि कैंसर का नाम सुनते ही मन में डर पैदा हो जाता है, लेकिन सही समय पर सही इलाज से कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी भी ठीक हो जाती है।
जो पेशेंट हैं, कैंसर पेशेंट जिसको भी कीमोथेरेपी लेना होता था तो कहीं ना कहीं उन्हें रांची, पटना या फिर अन्य शहर में जाना पड़ता था। तो इस सेंटर के बनने से उनको फ़ायदा मिलेगा कि एक तो आ, उनका जो समय बचेगा, दूसरा खर्च बचेगा और कीमोथेरेपी के बाद जो परेशानियां होती थी शायद यहाँ पे रहने से चूँकि घर के पास होगा तो उनको आ, ये समस्याएं नहीं आएंगी बाहर आने जाने वाला, तो इससे बहुत ज़्यादा लोगों को फ़ायदा मिलेगा।
कैंसर अस्पताल की मांग भी हो रही है, उसके लिए क्या कुछ पहल होगी आपकी तरफ?
देखिए, समय के अनुसार ये कोई सोचा नहीं था कि यहाँ कीमोथेरेपी सेंटर भी बन सकता है। तो जिस तरह से यहाँ पे झांझरी परिवार की ओर से और होली फैमिली की ओर से सहयोग से यहाँ पे हैप्पी फैमिली के द्वारा ये स्थापित कराया गया है, उसी तरह निश्चित रूप से एक मन में जज्बा होना चाहिए और हर चीज़ संभव है, ऐसा नहीं है कि नहीं असंभव है, सब कुछ संभव है। आगे बन।